हेलो दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपके अपनी YouTube channel Education War में। आज इस video में हम सभी संख्याओं के बारे में जानेंगे, तो हमारे साथ video के लास्ट तक जरूर बने रहें। तो चलिए हम बिना किसी देरी के अपनी video को शुरू करते हैं। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले हम सबसे पहले संख्याओं के बारे में बताना चाहेंगे। तो संख्या किसे कहते हैं? तो संख्या होती है हमारी नंबर। संख्या नंबर कितनी वस्तुएं हैं का जिससे बोध होता है उसे संख्या कहते हैं। जैसे कि एक, दो, तीन, चार, पाँच, डॉट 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 आदि, ये सब संख्याएं हैं। यानी इससे हमें पता चलेगा कितनी वस्तु, यानी एक लिख गया इसका अर्थ है एक वस्तु है, दो लिख गया यानी दो वस्तुएं हैं, यानी इससे हमें कितनी वस्तुएं हैं का बोध होता है। आगे देखेंगे, संख्याओं को जिन अंकों द्वारा व्यक्त करते हैं वे संख्यांक कहलाते हैं। इनकी संख्या दस होती है, जीरो, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ। इन्हीं सभी संख्याओं से ही हम बड़ी-बड़ी संख्याओं का निर्माण करते हैं। और आगे देखते हैं, आगे हमारा है प्राकृतिक संख्या यानी कि Natural Numbers. गिनती की संख्याओं को प्राकृतिक संख्याएं कहते हैं, इसे एन से निरूपित करते हैं। जैसे एन बराबर हो जाएगा एक, दो, तीन, चार, डॉट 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 आदि। इसमें हमने शून्य इसलिए नहीं लिखा क्योंकि शून्य प्राकृतिक संख्या नहीं। शून्य क्या है, किसी वस्तु को गिनने के लिए काम में नहीं आती, यानी जहाँ पे शून्य लिखा है इसका अर्थ है वहाँ पे कोई वस्तु ही नहीं है, तो आप गिनेंगे क्या। और आगे देखते हैं, पूर्ण संख्याएं Whole Numbers. जीरो सहित सभी प्राकृतिक संख्याओं को पूर्ण संख्याएं कहा जाता है। इसे डब्ल्यू से निरूपित करते हैं, जैसे डब्ल्यू बराबर जीरो, एक, दो, तीन, चार, डॉट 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 आदि। इसमें हमने एक, दो, तीन ये सब क्या है, प्राकृतिक संख्या, इसमें हमने जीरो को सम्मिलित कर लिया तो ये हमारी पूर्ण संख्या हो गया। आगे देखते हैं, अगला हमारा है पूर्णांक Integers. धनात्मक संख्याएं, ऋणात्मक संख्याएं और शून्य को सम्मिलित कर लेने पर प्राप्त संख्याओं का संग्रह पूर्णांक कहलाता है। इसे कैपिटल जेड से निरूपित करते हैं। जेड बराबर हो जाएगा, यहाँ पे जीरो से इधर जाएंगे तो ऋणात्मक संख्याएं, जीरो से उधर जाएंगे तो धनात्मक संख्याएं। जीरो से जितना आप इधर आएंगे बाईं तरफ उतना संख्याएं घटती जाएंगी, छोटी होती जाएंगी, और जितना जीरो से दाईं तरफ जाएंगे धनात्मक संख्याओं की तरफ, जितना आप इधर जाएंगे उतनी संख्याएं बड़ी होती जाएंगी। तो परिमेय संख्याएं Rational Numbers, वे संख्याएं जिन्हें हम p बटे q के रूप में व्यक्त कर सकते हैं, जहां p और q दोनों पूर्णांक हों तथा q शून्य ना हो, ऐसी संख्याएं परिमेय संख्याएं कहलाती हैं। इसे कैपिटल Q से निरूपित करते हैं, जैसे एक बटा दो, माइनस सात बटा आठ, चौदह बटा माइनस तेरह, माइनस पंद्रह, इक्कीस और जीरो आदि। ये सभी संख्याएं परिमेय संख्याएं हैं। कैसे हमें पता चला, यहाँ पे हम देखेंगे एक बटा दो ऊपर P नीचे Q के रूप में है, और ये दोनों क्या है, पूर्णांक है, दोनों पूर्णांक है, जहाँ Q यानी कि जो हर इसका हो वो जीरो ना हो।
यहाँ पे देखेंगे, यहाँ पे आप कहेंगे कि ये परिमेय संख्या कैसे, तो इसके बटे हम चाहें तो एक लिख सकते हैं, तो हमारी परिमेय संख्या हो जाएगी। अब आगे देखते हैं अपरिमेय संख्याएं यानी कि Irrational Numbers, वे संख्याएं जो परिमेय संख्या ना हो अपरिमेय संख्याएं कहलाती हैं। जैसे कि कड़ी में दो, कड़ी में तीन, पाई, जीरो दशमलव एक जीरो एक एक जीरो एक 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 जीरो डॉट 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 आदि। ये सब संख्याएं क्या होंगी हमारी अपरिमेय संख्याएं। क्यों? क्योंकि जो परिमेय ना हो, ये सब परिमेय संख्याएं नहीं, इन्हें हम पी बटे क्यू के रूप में नहीं लिख सकते। अब आगे देखते हैं वास्तविक संख्याएं Real Numbers, सभी परिमेय संख्याओं और अपरिमेय संख्याओं के संग्रह को परिमेय संख्याएं कहते हैं। इसे कैपिटल आर से प्रदर्शित करते हैं। यानी वास्तविक संख्या में परिमेय संख्याएं भी आएंगी और अपरिमेय संख्याएं भी आएंगी। अगला है संपूर्ण संख्याएं, Perfect Numbers. हो सकता है आपने इसके पहले अभी तक संपूर्ण संख्या के बारे में नहीं पढ़ा, तो यहाँ पे हम देखेंगे जिन संख्याओं के अपवर्तकों का योग दी हुई संख्या के दो गुने के बराबर होता है तो ऐसी संख्याओं को संपूर्ण संख्या कहते हैं। जैसे कि छः, अट्ठाईस, डॉट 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 आदि। उदाहरण के तौर पर हम देखेंगे छः, छः के अपवर्तक, अपवर्तक का अर्थ है कि जो संख्या छः को काट दे, तो यहाँ देखेंगे एक क्या है, छः को काट रही है, दो से छः कटेगा, तीन से छः कटेगा, छः से भी छः कट जाएगा। ये सब संख्याएं हो जाएंगी छः के अपवर्तक। अब इन सबको जोड़ देंगे हम तो हमें प्राप्त होगा कितना, बारह प्राप्त होता है। तो बारह देखेंगे छः का दूना है, यानी जिस संख्या का अपवर्तक हमने निकाला उन सबको जोड़ने पर हमें उसकी दूना अंक प्राप्त हो रहा है। तो यहाँ से छः हो जाएगा हमारा एक संपूर्ण संख्या। तो सबसे छोटी संपूर्ण संख्या छः होती है हमारी। भाज्य संख्याएं, Composite Numbers. भाज्य संख्याएं वे संख्याएं होती हैं जो एक और स्वयं के अतिरिक्त अन्य संख्या से भी विभाजित हों, ऐसी संख्याएं भाज्य संख्या कहलाती हैं। यानी कि जैसे चार कह दें, चार छः आठ नौ दस बारह चौदह डॉट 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 आदि। चार देखेंगे, चार क्या है, एक से भी कटेगा, चार से खुद चार कटेगा और दो से भी कट जाएगा, यानी अन्य संख्या से भी ये चार विभाजित हो रहा है, तो यह संख्या हो जाएगी हमारी भाज्य संख्या है। उसी तरह छः आठ ये सब संख्याएं। आगे हम देखेंगे अभाज्य संख्याएं, Prime Numbers. वे संख्याएं जो एक और स्वयं के अतिरिक्त अन्य किसी भी संख्या से विभाजित ना हो अभाज्य संख्याएं कहलाती हैं। जैसे कि दो, तीन, पाँच, सात, ग्यारह, तेरह, सत्रह, उन्नीस डॉट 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 आदि। यानी कि अभाज्य संख्या वह संख्या जो एक से कटे, यहाँ पे हम देखेंगे दो एक से भी विभाजित हो रहा है और दो से खुद विभाजित हो रहा है, और ऐसी कोई संख्या नहीं जो दो को काट सके, तो ये सब संख्याएं हो जाएंगी हमारी अभाज्य संख्या। उसी तरह तीन, पाँच ये सब अभाज्य संख्याएं हैं। और सबसे छोटी अभाज्य संख्या होती है हमारी दो।
सह अभाज्य संख्याएं Co - Prime Numbers, वे दो संख्याएं जिनका महत्तम समापवर्तक एक हो सह अभाज्य संख्याएं कहलाती हैं, जैसे कि तीन पाँच आठ पंद्रह। अगर हम यहाँ पे देखें तीन और पाँच, इनका अगर हम मासा निकालें यानी कि महत्तम समापवर्तक, इंग्लिश में एच सी एफ बोलते हैं, इनका एच सी एफ निकालें तो हमें एक प्राप्त होगा। तो ऐसी संख्याओं का जोड़ा, ये जोड़ा सह अभाज्य संख्याएं हो जाएंगी। आगे हमारा सम संख्याएं Even Numbers, वे संख्याएं जो दो से पूर्णतः विभाजित हों सम संख्याएं कहलाती हैं, जैसे दो चार छः आठ दस बारह डॉट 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 आदि। ये जो भी संख्याएं हैं ये हमारी दो से विभाजित हो जाएंगी, ऐसी संख्याएं सम संख्याएं। अगला है विषम संख्याएं यानी कि Odd Numbers, वे संख्याएं जो दो से विभाजित ना हो विषम संख्याएं कहलाती हैं, यानी कि एक तीन पाँच सात नौ ग्यारह, ये सब संख्याएं दो से भाग देने पर नहीं कटेंगी, ऐसी संख्याएं हो जाएंगी हमारी विषम संख्याएं। तो दोस्तों हमें उम्मीद है कि आप अच्छे से सभी संख्याओं को सीख गए होंगे। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि हमारी नेक्स्ट वीडियो आप तक जल्द से जल्द पहुंच सके। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं अगले वीडियो में।